नमस्कार किसान साथियों, स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल Kisan Express में। किसान साथियों, आज की वीडियो में बात करेंगे खीरे की फसल के अंदर आपको पहला स्प्रे कौन सा करना चाहिए। तो आप इस वीडियो को अंत तक देखें। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना नहीं भूलें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। किसान साथियों, अगर बात की जाए खीरे की खेती की तो पूरे भारतवर्ष के अंदर एक अच्छे खासे क्षेत्र के अंदर जो खीरे की खेती की जाती है। किसान साथियों, खीरे की जो बिजाई का समय है, फरवरी माह के पहले सप्ताह के अंदर खीरे की अगेती बिजाई शुरू हो जाती है और मार्च के अंत तक चलती है। किसान साथियों, जब भी आपकी खीरे की फसल दो से तीन पत्ती की होती है तो उसके ऊपर कुछ कीटों का अटैक हो सकता है। उस अवस्था के अंदर आपको एक उपयुक्त कीटनाशक का चुनाव करना है जिससे आपकी जो फसल है कीटों से सुरक्षित रह सके। किसान साथियों, अगर फसल की इस अवस्था के अंदर आपने एक उपयुक्त कीटनाशक का चुनाव नहीं किया तो आपको एक अच्छा खासा नुकसान हो सकता है और जो आपका प्रोडक्शन है वो 30 से 40 परसेंट तक भी कम हो सकता है। किसान साथियों, सबसे पहले बात करते हैं पौधे की इस अवस्था के अंदर कौन-कौन से जो कीट है अटैक कर सकते हैं। इस कड़ी में सबसे पहले आता है लेडी बर्ड बीटल। देखने में कुछ इस प्रकार का होता है जिसे हम देसी भाषा में दाल भी बोलते हैं। किसान साथियों, जो लेडी बर्ड बीटल है, साइंटिफिक वे से अगर बात की जाए तो लेडी बर्ड बीटल किसानों का मित्र कीट है, यानी कि ये शत्रु कीटों को खाता है और किसानों की फसलों की शत्रु कीटों से रक्षा करता है। लेकिन किसान साथियों, अब जो कंडीशन है, जो आपकी फसल है वो दो से तीन पत्ती की है और जो पत्तियों की जो स्किन है वो बहुत ही मुलायम है। किसान साथियों, इस अवस्था के अंदर जो थ्रिप्स है उनका अटैक बहुत कम होता है। जो लेडी बर्ड बीटल है उनका मुख्य भोजन थ्रिप्स होते हैं, लेकिन इस अवस्था के अंदर थ्रिप्स न मिलने के कारण जो लेडी बर्ड बीटल है अपना पेट भरने के लिए जो आपके खीरे की जो दो से तीन पत्तियां कोमल पत्तियां हैं उनको खा जाता है और जो आपका पौधा है नष्ट हो जाता है। किसान साथियों, इस कंडीशन के अंदर सबसे पहले आपको आपकी फसल को लेडी बर्ड बीटल से बचाना होगा। उसके साथ साथ इस अवस्था के अंदर जो आपकी फसल है उस समय कुछ मच्छरों का अटैक हो सकता है, क्योंकि इस समय जो मौसम परिवर्तित होता है, टेम्परेचर बढ़ने लगता है और जो मच्छर है अपना जो अटैक है शुरू कर देते हैं। किसान साथियों, इसके साथ साथ हल्के एफिड और जैसिड का भी अटैक होता है। किसान साथियों, इन सभी से बचने के लिए आपको जो आपके खीरे की फसल है उसके अंदर आपको एक उपयुक्त स्प्रे का चुनाव करना है, उपयुक्त कीटनाशक का चुनाव करना है और एक स्प्रे कर देना है ताकि आप इनसे अपनी फसल को सुरक्षित रख सकें। किसान साथियों, इस कड़ी के अंदर आप भारत एग्रो साइंस का वाइपर का प्रयोग कर सकते हैं। किसान साथियों, अगर बात की जाए वाइपर की तो इसके अंदर अल्फ़ा साइपरमेथ्रिन 10 परसेंट एस फॉर्म के अंदर आता है। इसके काफ़ी शानदार रिजल्ट है। पिछले काफ़ी वर्षों से हमें इसको खीरे के जो पहला स्प्रे है उसके रूप में प्रयोग कर रहे हैं। किसान साथियों, अगर बात की जाए अल्फ़ा साइपरमेथ्रिन की, तो आप किसी भी अच्छी कंपनी का अल्फ़ा साइपरमेथ्रिन ले सकते हैं। ये लगभग हर कंपनी का जो ये अल्फ़ा साइपरमेथ्रिन टेक्निकल है आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगा। किसान साथियों, अगर बात की जाए अल्फ़ा साइपरमेथ्रिन के प्राइस की, तो 100 एमएल की जो बोतल है आपको 70 से 80 रुपये में मार्केट में आसानी से मिल जाएगी। किसान साथियों, अब बात करते हैं इसके डोज की। अगर तो आपके खीरे की फसल की जो पत्तियां हैं वो दो से तीन हो चुकी हैं, तो उस कंडीशन के आप उस कंडीशन में आप वाइपर प्लस का एक एम एल प्रति लीटर के हिसाब से आप स्प्रे कर सकते हैं। यानी कि 15 लीटर का जो आपका स्प्रे पंप है उसके अंदर 15 एम एल वाइपर प्लस का आप प्रयोग कर सकते हैं। अगर आपका जो खीरे की फसल है उसकी पत्तियां तीन से चार हो चुकी हैं, तो उस समय आप 20 से 22 एम एल प्रति 15 लीटर के हिसाब से आप वाइपर प्लस का उपयोग कर सकते हैं। किसान साथियों, इसके काफ़ी शानदार रिजल्ट है। ये आपकी फसल को एफिड से, जैसिड से, मच्छरों से, साथ साथ लेडी बर्ड बीटल से बचाएगा, जिसके कारण आप एक स्वस्थ एवं भरपूर पैदावार ले सकते हैं। किसान साथियों, साथ के साथ जो वाइपर प्लस है इसका जो आपका कोमल पौधा है उसके ऊपर कोई भी नेगेटिव इफेक्ट नहीं है। इसलिए हम आपको यही रिकमेंड करते हैं, अगर आपकी खीरे की फसल दो से तीन पत्ती की हो चुकी है और कुछ इस प्रकार के उसके अंदर अटैक आ चुके हैं कीटों के, तो आप इसका उपयोग कर सकते हैं और अपनी फसल को इनसे बचा सकते हैं। किसान साथियों, आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी। फिर भी इस वीडियो से संबंधित आपके मन में कोई क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। आने वाली वीडियो में आपको खेतीबाड़ी से संबंधित, गार्डनिंग से संबंधित और पशुपालन से संबंधित नई नई जानकारी देते रहेंगे। तब तक बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारे चैनल पर। धन्यवाद। जय हिंद।